पर इसे ट्रांसपर करने के काफी सारे तरीके होते हैं उन्हीं में से एक तरीका है चेक चेक भरना काफी लोग नहीं जानते हैं या बहुत सारे ऐसे लोग है जो चेक भरते हैं तो कुछ इसे गलती कर देते हैं जिससे उसका चेक है कैंसिल हो जाता है तो मैं आज आपको इस वीडियो में step by step बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप check को fill up करेंगे और मैं आपको यह भी बताऊंगा कि cancel check क्यों लिया जाता है और cancel check कैसे बनाते हैं चले वीडियो को सुरू करते हैं Shut up and sit down कि यहां पर है मेरे पास state bank of India के चेक बुक चेक को फिलब करने से पहले चेक को भरने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान दखना होता है यहां पर सबसे पहले है आपके date month और year का column इसमें आपको सबसे पहले date डालनी पड़ती है date डालने के बाद आपको इसमें जो date डला जाएगा उस date से लेके अगले तीन महिने तक यह check का valid रहता है यह check expire नहीं होगा तीन महिने के बाद यह check expire हो जाता है यह check को एक काम का नहीं रहता है date डालने से लेके तीन महिने तक आप इस check से कभी भी पैसे निकाल सकते है डेट के बाद जिसको तीन महें पूर जाएंगे चेक एकस्पायर हो जाएगा, इन्वैलिड हो जाएगा, इस चेक से आप पैसे निकाल नहीं सकते तो इसमें आप डेट डालके तीन महें तक इसको कभी भी इसको चेक को यूज कर सकते हैं दूसरा option आयाता है यहाँ पे का अगर आप चेक से खुद पैसे निकाल रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे self अगर आप किसी को दे रहे हैं किसी के नाम से चेक बना रहे हैं तो उस परसन के यहाँ पे नाम लिखेंगे इसे किसी आदमी को आप यहाँ चेक बना के दे रहे हैं उसका पूरा यहाँ पे detail में लिखेंगे जैसे आप 10,000 की check बना रहे हों तो आप यहाँ पे हिंदी में लिख सकते हैं 10,000 रुपीज हो ली इसके बाद अगला option आयाता है यहाँ पे आपको रुपीज का यहाँ पे आपको 10,000 का check अगर बना रहे हैं यहाँ पे आपको आँक में लिखना है कि 10,000 रुपीया यहाँ पे आपको लिख देना है इसके बाद यहाँ पे आपको account number आयाता है इसके बाद यहाँ पे आपको signature करना होता है काफी लोग यह करते हैं कि signature यहाँ पे नीचे कर दते हैं जिससे उसका चेक है Cancel हो जाता है तो आपको signature नीचे नहीं करना है बालकि ये जो name लीखा हुआ इसके उपर में यहाँ पर आपको signature करना है नीचे यहाँ पर आपको check number होता है अगर आप से कहीं भी check number मांगा जाता है तो आप यही लीखा हुआ है 422661 तो यह चेक नमबर आप उसको देंगे आगे यहाँ पे आपको MICR Code है यह वाला इसके बाद आगला यहाँ पे RBI Account नमबर यह वाला आपका हो जाता है यहाँ पे यह आपको 31 जो लिखा हुआ है यह Transaction ID होता है तो चलिए यह चेक को हम फिल करते हैं आज का जो बी डेट है वह दीट यहाँ पे हम डालदेते हैं जैसे आज डेट है 28 फटबड़ी तो यहाँ दाल देते हैं 28 यहाँ पे 202 और जो यह है 2020 मैं इसमें डालदेता हूँ यहाँ पे देखिए यह डेट आचुका है इसके बाद यहां पे आपका आजाता है पेका आप जो है खुद निकाल रहे हैं पैसे तो यहां पे self लिखेंगे अगर आप किसी person को दे रहे हैं किसी company की नाम से check बना रहे हैं तो उस company का उस person का नाम यहां पे आप पूरा लिखेंगे जैसे मैं यहां पे कोई परसन का नाम डाल दिया हूँ जिसको हमें चेक देना है तो इस तरीके से यहां पे नाम पूरा डाल देना है इसके बाद यहां पे आप रुपीज लिखेंगे कितने का यह आप चेक बना रहे हैं वो आपको यहां पे इंगलिस में या हिंदी में ति यह हुए है तभी यह भालट होगा नहीं तो यह फिर यह इन्वालट हो जाएगा इस तरीका से आपको यहां पर सिंग्नेचर कर देनी है अब यह चेक पूरी तरह से रेडी है अब जिसके भी नाम से यह चेक बनाया है उसको दे दीजिए वह बैंक में जाकर इसको कैस करा प Swy तरीका से अगर आप लाइन घीजळते हैं तो इससे यह मतलब होता है कि फैसे कैस कैस्ट नहीं निकाल सकता है वह उसके एकंट में यह पैसे जो है लिखा हुआ वह पैसे उसके एकंट में ट्रांसपर होनोंगे यह आफ ना डाल ट Ini यहां पर अपको यहां ऐसा को यह मांट डाल देनी है पर यहां आपको यहां डाल देनी है अगर आप कभी वह इस च्रेक को अगर कैंसल को और चाहते records fine तो जो आप यहां पर रिकॉर्ड रखे रहेंगे वह जाके बैंक में अगर दे देंगे तो वहां पर क्यास नहीं करा सकता है उसके बैंक में पैसे ट्रांसपर नहीं हो सकता है यहां पर यह होता है रिकॉर्ड स्लीप का मतलब यहां पर जो भी चेक नमर गाले लिक के केंसिल चेक का मतलब होता है कि एक चेक लेंगे उस पर केंसिल लिखेंगे और लानिंग घीचके यहां पर सिगनिचर कर देंगे तो इसको केंसिल चेक बोला जाता है केंसिल चेक को आपको कई जगबर डिमांड किया जाता है का मेन परपस होता है कि आपको बैंक एकाउंट को विरिफाई करना जैसे आप CAC का फर्म वरा भरिएगा तो वहाँ पर cancel check का option आता है वहाँ पर cancel check देना पड़ता है कि चेक के आपका account number आपका जो branch है उसका पुरा address आपका signature इसके बाद जो भी आपका check number है वो सारे के सारे यहाँ पर आयते हैं आपके signature को verify करने का वो जगह पर cancel check इसलिए मंगा जाता है ताकि आपके signature को वहाँ पर verify का सके तो यही दो रीजन होते हैं cancel check को लेने के या तो आपके ब्रेंग के details को verify किया जाता है या आपके signature को verify किया जाता है यह चेक बराना बहुत ही easy होता है बस उसको आप लाइन घीज दीए और यहाँ पर लिख दीए cancel तो यह होयाता है आपका cancel check और यहाँ आप signature कर दीजिए यहाँ पर भी यह चेक माग गया है वहाँ पर यह चेक आप बहुत ही easily उसको दे सकते हैं इस तरीके से आप को भी check easily fill कर सकते हैं यह तो बात हुई कि आप चेक कैसे भाँर सकते हैं लेकिन अगर आपको कोई check देता है तो उससे आप पैसे कैसे निकालेंगे पहले आपको check के corner पे यह देखने होगा कि check के corner पे cross line तो नहीं है अगर check के corner पे cross line नहीं है तो आप उसको cash भी करा सकते हैं आपको यह करना होगा कि आपको एक ID पे उसको एक ID के photo copy करा के आप उस check के साथ आपको bank ले जाना होगा तो bank में आपको वो amount दे दिया जाएगा जो check पे जो amount भरा हुआ है अगर check के corner पे cross land है तो आप उसको cash नहीं करा सकते हैं बलकि आप अपने bank account है उसमें आप लगा सकते हैं तो आपको यह करना है कि bank में जाना है वहाँ पर आपको पैसे निकालते हैं उसको वहाँ पर एक slip मिलता है वह slip लेकर उसको फिलप करना है और वहाँ पर टिक लगा जाता है चेक का उस पर आपको टिक लगा देना है इजिली आप उस फोर्म को भर के चेक जो है उससे साथ लगा के आप जो bank में जमा कर देंगे तो इजिली आपको जो पैसे आपके bank account में transfer हो जाएंगे So I hope कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करिए अपने friends के साथ share करिए अगर आपके दिल में कोई question हो तो नीचे comment box में जाके comment करके post सकते हैं